साथियों नमस्कार, चैनल पर आप सभी का स्वागत है। चार पांच कमेंट कमेंट्स मिले थे कि सर आपने REET level first, REET level second Hindi SS विषय की अनुमानित cut off बनाई थी, अपने विचार आपने साझा किए थे, इसलिए आप थोड़ा सा कष्ट उठा करके संस्कृत विषय रीट लेवल सेकंड की अनुमानित cut off का वीडियो भी बनाएं, हमारे तक शेयर करें। दोस्तों, इसलिए मैं इस वीडियो में REET LEVEL SECOND SANSKRIT विषय की अनुमानित cut off अपने अनुमान के आधार पर बताने वाला हूं। साथ ही यदि आप रीट लेवल सेकंड के संस्कृत विषय से संबंधित कैंडिडेट हैं तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, समझने की कोशिश करें कि क्या cut off रह सकती है। और यदि आप रीट लेवल रीट लेवल सेकंड के संस्कृत विषय से संबंधित नहीं हैं या फिर हैं तो अपने संबंधित जो भी रीट लेवल सेकंड का संस्कृत का कोई कैंडिडेट हो उस तक इस वीडियो को अवश्य ही शेयर करें। व्हाट्सएप, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से संस्कृत विषय के कैंडिडेट के पास पहुंचाने की पूरी कोशिश करें। साथियों, REET LEVEL SECOND 2023 महासर्वे के बाद हमने बहुत सारे कैंडिडेट्स की बहुत सारे कैंडिडेट्स से अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा की जारी होने के बाद में नेगेटिव मार्किंग के बाद में कितने क्या प्रश्न बचे हुए हैं उनसे जानने की कोशिश की और फिर आपके इस संस्कृत विषय की एक सटीक cut off मैं इस वीडियो में लेकर के आया हूं, जिसको आप ध्यानपूर्वक देखें और सुनें। अन्य अभ्यर्थी को भी वीडियो को शेयर करें। इसका परिणाम कब जारी हो सकता है, कब तक आ सकता है, तो दोस्तों reet की मेंस एग्जाम अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा संपन्न करवाई गई थी। अधीनस्थ बोर्ड के अध्यक्ष ने परिणाम के बारे में अपना बयान भी दिया था कि अप्रैल महीने के अंत तक reet का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। साथियों, reet का रिजल्ट अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा इसी अप्रैल महीने के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। जारी होने की पूरी संभावना है और यदि फिर भी कोई तकनीकी मिस्टेक आती है तो मई महीने के शुरुआत में ही आपको reet का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। साथियों, REET LEVEL SECOND SANSKRIT विषय में 1808 पोस्ट हैं जिनके लिए एग्जाम संपन्न हुई है और संस्कृत विषय में छियानवे सत्तानवे प्रतिशत परीक्षा में उपस्थिति रही है। बहुत ही अच्छी उपस्थिति रही है क्योंकि कोरोना काल बीच में आ गया था। Reet भर्ती दो तीन बार स्थगित हुई, एक बार रद्द की गई, तो उपस्थिति अच्छी थी, तो कुछ cut off के ऊपर भी इसका प्रभाव अवश्य पड़ेगा। साथियों, reet की अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा की जारी की गई थी, जिसमें सभी लोगों ने अपने पेपर को मिलाया है और पेपर में कुछ पेपर के आंसर की में कुछ मिस्टेक होने के बाद में जो आपत्तियां मांगी गई थी वो संस्कृत विषय में छत्तीस सौ इकहत्तर आपत्तियां संस्कृत विषय में दर्ज हुई है। साथियों, छत्तीस सौ इकतीस आपत्तियां दर्ज हुई हैं। इससे अनुमान लगाया जाता है कि REET LEVEL SECOND SANSKRIT विषय के पेपर में तीन से चार प्रश्न डिलीट हो सकते हैं या किसी प्रश्न के दो आंसर माने जा सकते हैं।
साथियों, अब हम चर्चा करते हैं, अपने अपने विचार में आपके पास साझा करता हूं कि REET LEVEL SECOND SANSKRIT विषय की अनुमानित cut off क्या रह सकती है। दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखें, समझने की कोशिश करें और मुझे भी अपना प्यार और प्रेम दें। साथियों, आप मुझे अपना प्यार और प्रेम चैनल को सब्सक्राइब करके दे सकते हैं और मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं तो इतना तो प्यार और प्रेम बनता भी है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक करें और साथ ही यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करें। दोस्तों, फर्स्ट ग्रेड रिजल्ट जारी किए जा रहे हैं। सेकंड ग्रेड दिसंबर 2022 में आयोजित की गई थी, लेकिन अभी तक इसके केवल चार ही पेपरों के आंसर की जारी की गई है, अन्य पेपरों के आंसर की जारी नहीं की गई है। दोस्तों, यदि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में ज्वाइनिंग पहले दे दी गई तो reet के अभ्यर्थियों को इसका सबसे ज़्यादा फायदा होगा। REET LEVEL SECOND में संस्कृत विषय के अभ्यर्थियों को भी इसका फ़ायदा होगा, क्योंकि जो अभ्यर्थी फर्स्ट ग्रेड और reet में सेलेक्ट होगा उसकी reet में पोस्ट खाली रहेगी, उसका दूसरे अभ्यर्थी को फ़ायदा मिलेगा। यदि किसी के सेकंड ग्रेड में सिलेक्शन होता है और उसका reet में भी सिलेक्शन होता है तो सेकंड ग्रेड ज्वाइन करेगा और reet में पोस्ट खाली रहेगी, उसको अन्य कैंडिडेट को उसका फ़ायदा मिलेगा। साथियों, इस प्रकार से अनुमान लगाया जाता है और उपेंद्र यादव ने भी अपने विचार साझा किए थे, सरकार के पास भी पक्ष रखा था कि पहले फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की भर्ती में ज्वाइनिंग दी जाए और उसके बाद में reet में ज्वाइनिंग दी जाए, ताकि जो सीट खाली रहे उनका फ़ायदा अन्य अभ्यर्थियों को मिल सके। उपेंद्र यादव ने बहुत ही अच्छी बात यहाँ पर रखी थी। ऐसा होता है तो अवश्य ही अनेक परिवारों को खुशियाँ मिलेंगी।
साथियों, वीडियो को संस्कृत विषय के अभ्यर्थी के पास अवश्य ही आप व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम के माध्यम से शेयर करें। हम संस्कृत विषय की अब नॉन टीएसपी क्षेत्र के अनुमानित cut off जानते हैं। General category, OBC category, EWS, MBC, SC, ST. साथियों, संस्कृत विषय का पेपर अच्छे लेवल का था, उसके आधार पर यदि हम नॉन टीएसपी क्षेत्र में जनरल की अनुमानित cut off जानते हैं तो 150 प्रश्नों में से अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा की जारी होने के बाद में नेगेटिव मार्किंग होने के बाद में जिस कैंडिडेट के 106 से 108 प्रश्नों के मध्य में सही हैं तो सिलेक्शन की दौड़ में है। ओबीसी कैटेगरी 104 से 106 परसेंट, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी 102 से 104 परसेंट, एमबीसी कैटेगरी 101 से 103 परसेंट, एससी कैटेगरी सत्तानवे से निन्यानवे परसेंट और एसटी कैटेगरी छियानवे से अट्ठानवे परसेंट। साथियों, REET LEVEL SECOND SANSKRIT विषय में नॉन टीएसपी क्षेत्र में जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट जिसके 106 से 108 परसेंट सही हैं वो सिलेक्शन की दौड़ में है। ओबीसी कैटेगरी में 104 से 106 परसेंट, यहाँ पर महिलाओं की भी इतनी ही रहने की संभावना है, हो सकता है तो एक परसेंट कम हो जाए, वरना महिलाओं की cut off ज़्यादा कम नहीं रह रह पाती है। ये डब्ल्यू एस कैटेगरी 102 से 104 परसेंट, एम बी सी कैटेगरी 101 से 103 परसेंट, यहाँ पर महिलाओं के आप दो परसेंट कम मान सकते हैं। एस सी कैटेगरी सत्तानवे से निन्यानवे परसेंट, एस टी कैटेगरी छियानवे से अट्ठानवे परसेंट और महिलाओं के लिए चार से पाँच परसेंट कम मान करके आप संस्कृत विषय की नॉन टीएसपी क्षेत्र की cut off मान सकते हैं। साथियों, रीट लेवल सेकंड की संस्कृत विषय के अनुमानित cut off से संबंधित मैंने अपने विचार आपसे साझा किए हैं। अवश्य आपने विश्वास किया होगा कि एक अनुमानित cut off सही रह सकती है। आपने मेरे ऊपर विश्वास किया, इसके लिए आप मुझे भी थोड़ा सा प्यार और प्रेम दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो साथियों बेस्ट ऑफ लक।